हेलो, यदि आप बोर्ड एग्जाम में टॉप करना चाहते हैं तो आप हमारे चैनल को सब्सक्राइब जरूर करें। यहां आपको प्रतिदिन फ्री लाइव क्लासेस कराया जाता है, साथ ही प्रत्येक संडे को टेस्ट लिया जाता है। परीक्षा के दो महीने पहले से अनसॉल्व बोर्ड पेपर हल कराया जाएगा। आप समय से तैयार रहें।
Welcome student. तो चलिए आज के इस वीडियो में हम आपको कक्षा बारह जो कि एनसीईआरटी से बिल्कुल चलाया जा रहा है, तो ये अध्याय एक, ठीक है, जो अध्याय पहला है यानी ठोस अवस्था, ठीक, सॉलिड स्टेट का जो बहुत ही Important Question है, तो ये आज हमसे, आज से हम बताना स्टार्ट कर दिए हैं। तो ये इसका भाग नंबर एक है, ठीक है। तो पहले हम ये पहले चैप्टर में देखेंगे कौन सा इंपॉर्टेंट है आपके लिए एग्जाम के लिए, ठीक है, उस क्वेश्चन को सेलेक्ट करके हम आपको अच्छे से बता देंगे, ठीक है। बाकी जो दूसरे चैप्टर में आएगा उसको हम बताएंगे। ऐसे चैप्टर वाइज हम एक एक टॉपिक को क्लियर करते चलेंगे तो आपका ऐसे क्या हो जाएगा, रिवीजन भी हो जाएगा और आपके जो Important Question है वो भी तैयार हो जाएंगे, ठीक है। चलिए, तो अगर इस बात से आप सहमत हैं तो वीडियो को लाइक करें और कमेंट बॉक्स में हमको कमेंट करके जरूर बताइएगा, ठीक। चलिए, तो इसमें जो पहला चैप्टर है इसमें सवाल पूछे जाने वाले तो बहुत हैं, ठीक है। जो सवाल हैं इस पे, ठीक है, जो न्यूमेरिकल टाइप में है हम उसको जरूर बताएंगे, जो थ्योरेटिकल है वो भी बताएंगे, लेकिन वो बताने का तरीका अलग होगा और अंदाज अलग होगा, ठीक है। थोड़ा सा आप चलिए देखिए, तो पहला सवाल हम लिए हैं, इसमें क्या है ध्यान समझिएगा, ठीक है। तो ये पहला क्वेश्चन क्या है कि यदि तीन तत्व, ठीक, यदि तीन तत्व ए बी सी, क्या है, ए बी तथा सी राख घनीय ठोस जालक में क्रिस्टलीकृत होते हैं, जिसमें ए परमाणु के कोनों पर, ठीक, और बी परमाणु घन के केंद्र पर तथा सी परमाणु फलक के केंद्रों पर उपस्थित हो, तो यौगिक का सूत्र ज्ञात करो। चलिए हम यौगिक का सूत्र कैसे ज्ञात करेंगे, ये बिल्कुल अलग तरीके का क्वेश्चन है, हम इसको आपको जरूर बताएंगे, वो भी स्टेप बाय स्टेप अच्छे से बताएंगे, ताकि आपके सामने ऐसा रिलेटेड, इससे रिलेटेड या फिर ऐसा सवाल कोई भी आए आपको वो सवाल छूटना नहीं चाहिए आपसे, ठीक है। चलिए, तो उसके पीछे का लॉजिक क्या है वो थोड़ा समझ लेंगे तो आपको समझ में आ जाएगा, ठीक है। अगर इस टाइप के और भी कहेंगे तो हम एक दो न्यूमेरिकल बता, एक दो सवाल इस पे बता सकते हैं, ठीक है। तो आप अगर कमेंट में हमको कमेंट करेंगे तो बता देंगे, ठीक है। चलिए फिलहाल हम इसको समझाने, समझाते हैं, आपको समझ में आ जाएगा, ठीक। चलिए देखिए, तो सवाल लगाने से पहले हम ये देखेंगे कि जो हमारा ए है क्या है, ए परमाणु के कोनों पर स्थित है। तो हम ये देखेंगे प्रति ए, चलिए लिखते चलते हैं कि ए जो है एकक कोष्ठिका, एकक कोष्ठिका, ठीक, ए में परमाणुओं की संख्या, परमाणुओं की संख्या। चलिए देखिए क्या हो जाएगा। अगर हम ये निकालते हैं तो ध्यान से देखिए, सवाल कहाँ से स्टार्ट है, यहाँ से स्टार्ट है, ठीक। क्या है, प्रति एकक कोष्ठिका ए में परमाणुओं की संख्या, ठीक। ए कहाँ है ये ध्यान से देखिएगा, ठीक है। जो ए है वो घन के कहाँ पे है, कोनों पर है, ठीक। परमाणु, ए परमाणु कहाँ है, कोनों पर है। तो चलिए देखते हैं वो कोनों पर है तो उसका क्या हो जाएगा। उसका जो कोनों पर होता है उसका कितने, देखिए घन के कोनों पर कितने, घन के कितने कोने होते हैं, आठ कोने होते हैं। तो हम ले लेते हैं आठ पूरा पूरा, ठीक है। इंटू उसका कितना लेंगे, एक बटे आठ लेते हैं, ठीक है। वो जो घन का है उसका आठ परमाणु घन के कोनों पर होते हैं, लेकिन उनका क्या लेंगे, एक बटे आठ लेंगे। तो अब हम इसको काट देंगे इससे, तो आपका आ जाएगा एक, एक आ जाएगा, ठीक है। अब देखिए बी के परमाणुओं की संख्या, अब बी के परमाणु की संख्या निकालते हैं तो बी के परमाणु की संख्या क्या हो जाएगा, ध्यान से देखिए, जैसे हम ए के परमाणु की संख्या निकाले हैं वैसे ही बी का निकालेंगे, फिर सी का निकालेंगे, फिर इससे हम यौगिक का सूत्र भी निकालेंगे। तो आपको ए वाला समझ में आ गया, अगर ए वाला समझ में आ गया तो बी और भी अच्छे समझ में आ जाएगा। तो पहले हम देखेंगे कि बी कहाँ है। बी परमाणु घन के केंद्र पर है। अब देखिए घन के केंद्र में होगा तो क्या होगा इसका, ठीक है, बात ये आती है ना। चलिए जब घन के केंद्र में होगा तो वो तो एक होता है घन के केंद्र में, उसका पूरा पूरा होता है, उसका आधा तिहाई ऐसे से नहीं लेते हैं, उसका पूरा पूरा होता है परमाणु का, उस परमाणु क्या कहते हैं, पूरा पूरा लेते हैं। तो उसका क्या हो जाएगा, उसका हो जाएगा एक, ठीक है, इंटू एक, ठीक है। तो इसका आपका क्या आ जाएगा, इसका आ जाएगा वन आ गया, तो बी परमाणु संख्या आ गया। अब देखते हैं परमाणु तो तीन से मिलकर बना है, तो ए से बना है, बी से बना है, सी से मिलकर बना है, तो ए के परमाणु संख्या निकल गया। अब बी के परमाणु की संख्या निकल गया। अब सी के परमाणु की संख्या हम निकालेंगे, तो कैसे निकालेंगे, ध्यान से देखिए, यहाँ लिखेंगे सी के परमाणुओं की संख्या, सी के परमाणु परमाणुओं की संख्या हो गया। अब देखिए सी के परमाणु संख्या हो गया तो हम कैसे निकालेंगे, ध्यान से देखिए, पहले सवाल में चलते हैं। सवाल में क्या कह रहा है कि देखिए क्या कह रहा है, कह रहा है कि जो सी है वो कहाँ पे है, सी परमाणु फलक के केंद्रों पर उपस्थित हो। कहाँ हो, फलक के केंद्रों पर। तो फलक के केंद्रों पर स्थित होगा तो फलक कितने होते हैं घन में, छह फलक होते हैं, तो छह ले लेंगे उसका, और उसका कितना लेंगे, आधा लेते हैं, ठीक है, छह का आधा लेंगे, ठीक। तो क्या हो जाएगा, दो के दो, दो त्रिक का छह, तो कितना आ जाएगा आपका, तीन आ जाएगा। तो आपका यौगिक का सूत्र जो आएगा क्या हो जाएगा, अतः लिखेंगे, अतः यौगिक, यौगिक का सूत्र, ठीक है, यौगिक का सूत्र क्या हो जाएगा, ए का कितना आया, एक आया है तो हो जाएगा ए, बी का कितना है, एक है, तो ए बी हो गया। अब सी का कितना है, तीन है, तो ए बी सी थ्री, ये हो जाएगा आपके यौगिक का सूत्र, ठीक है। सॉरी देखिए आपको दिखाई नहीं दिया, तो ध्यान से देखिए फिर से नीचे, तो ये हो गया। अतः यौगिक का सूत्र क्या हो जाएगा, ए आपका एक है, ठीक, बी आपका भी एक है, तो ए बी सी कितना है, तीन आया है, तो ए बी सी थ्री, ये हो गया आपके यौगिक का सूत्र। इस तरह से आप सब निकाल सकते हैं, ठीक है। अगर आपको डाउट हो कहीं तो आप एक सवाल फिर से पूछ सकते हैं, ठीक है, हम आपको अगले वीडियो में बता देंगे, ठीक है। तो आज अगर थोड़ा सा भी डाउट हो आपको तो आप कमेंट बॉक्स में हमको कमेंट करिएगा, हम एक सवाल इस पे का और बता देंगे, एक क्या दो बता देंगे, ठीक है, लेकिन आपको कंफ्यूजन नहीं रहना चाहिए, ठीक है। चलिए तो आप चलते हैं नेक्स्ट सवाल की तरफ, देखते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन क्या है, उसको देखते हैं अच्छे से। सवाल क्या कह रहा है, पहले सवाल को हम पढ़ते हैं, समझते हैं, उसके बाद शुरू करते हैं, ठीक है। तो सवाल में कह रहा है कि एन ए सी एल के एकक जे एकक सेल का आयतन एक दशमलव आठ एक गुणे दस के घाती माइनस बाईस सेमी क्यूब है। क्या है, एक दशमलव आठ एक गुणे दस के घाती माइनस बाईस सेमी क्यूब है, ठीक है। और क्या कह रहा है, एन ए सी एल के एकांक, देखिए एकांक हो जाएगा, ठीक है, एकांक सेल के घनत्व की गणना कीजिए। क्या पूछ रहा है आपसे, घनत्व पूछ रहा है। तो चलिए घनत्व इसका निकालते हैं। तो घनत्व निकालने के लिए एक फार्मूला हमने आपको बता दिया था, और याद होगा तो याद होगा, ठीक है, और नहीं याद होगा तो घबराने की कोई बात नहीं है, हम आपको बता देंगे, ठीक है। तो आप उसको नोट कर लीजिएगा, ठीक है। चलिए तो देखिए क्या हो जाएगा इसका। तो पहले हम ये देखेंगे कि जो एन ए सी एल है, पहले जो दिया हम उसको लिखेंगे, क्या दिया है, पहले ज्ञात है, क्या हमको ज्ञात है, क्वेश्चन में क्या दिया है कि एन ए सी एल, ठीक, एन ए सी एल के एकक सेल का आयतन, ठीक है, एन ए सी एल के एकक सेल का आयतन क्या दिया है, एक दशमलव आठ एक, एक दशमलव आठ एक, ठीक है, गुणे दस के घाते माइनस बाईस सेमी क्यूब दिया है। कोई डाउट तो नहीं है ना यहाँ पे। चलिए ये इतना आपका दिया है। अब देखते हैं कि आपका फार्मूला क्या होता है। तो देखिए फार्मूला को लिख दे रहे हैं हम कि एकक, एकक सेल का घनत्व क्या होता है, एकक सेल का घनत्व, इसको हम रो से दिखाते हैं, ठीक है। तो क्या हो जाएगा, जेडएम ठीक, जेड इंटू एम अपॉन क्या होता है, एन ए, ठीक, ठीक है, N A into A cube. अब हम ये फार्मूला लिख तो दिए हैं, लेकिन आपको ये नहीं समझ में आ रहा, जो वीडियो नहीं देखे पहले का, पहले के बच्चे, उनको नहीं समझ में आ रहा होगा कि जेड क्या है, ए क्या है या ए क्या है, तो उनको नहीं समझ में आएगा, ठीक है। जो वीडियो शुरू का देखे होंगे पहले का, जब हम चैप्टर पढ़ाए थे, उनको बहुत ही अच्छे समझ में आएगा, ठीक है, क्योंकि वहां हमने बहुत ही डिटेल्स में एकदम बताया था बिल्कुल अच्छे से। तो ठीक है, यहाँ भी हम अच्छे से तो नहीं बता पाएंगे, लेकिन जो सवाल है उसको हम अच्छे से समझा देंगे, ठीक है। तो ये जो क्या है, ये परमाणु संख्या है, जे क्या है, परमाणु संख्या है, ठीक। चलिए तो हम लिखते हुए समझाएंगे आपको। ये क्या है, अवोगाद्रो संख्या हो जाएगा, ये कोर की लंबाई हो जाएगा, ठीक है। वो वीडियो आप जरूर देख लीजिए, अगर नहीं देखे हैं तो ऐसे आपको समझ में नहीं आएगा। अगर वीडियो नहीं देखेंगे तो आपको अच्छे समझ में जल्दी नहीं आएगा, तो आप उसको जरूर देख लीजिए, उसके बाद सवाल लगाएंगे तो आपको अच्छे से समझ में आ जाएगा, ठीक है। चलिए तो देखिए क्या हो जाएगा। अब देखिए ध्यान से देखिएगा, ये फार्मूला हो गया। यहाँ, यहाँ क्या है, एन ए, जो ये चीज दिखाई दे रहा है आपको, क्या है ये, एन ए अवोगाद्रो, अवोगाद्रो संख्या है। क्या कहते हैं, अवोगाद्रो संख्या, अवोगाद्रो संख्या, गेद्रो संख्या कितना है दिया, अवोगाद्रो संख्या कितना होता है, होता है छह दशमलव जीरो दो दो, ठीक है, गुणे दस के घाते तेईस, इतना होता है अवोगाद्रो संख्या, ठीक है। अब देखिए जेड का मान क्या दिया है, क्या होता है, जेड को कहते हैं प्रति इकाई सेल में अणुओं की संख्या। तो अणुओं की संख्या क्या होता है, जेड बराबर चार यहाँ पे दिया हुआ है, ठीक। कैसे पता कि चार दिया है, बात ही आती है ना, बिल्कुल राइट, बहुत ही जबरदस्त क्वेश्चन है कि कैसे पता कि चार आया, ठीक। तो ध्यान दे, ध्यान दीजिएगा कि कैसे पता ये चार आया, ठीक है। तो एफसीसी में क्या होता है, अणुओं की संख्या फोर होती है, तो एफसीसी संरचना और एनएसीएल जो क्या है, एफसीसी संरचना है, ठीक है। तो इसलिए क्या हो गया ये जेड बराबर फोर, क्लियर है इतना। चलिए अब आगे चलते हैं कि हमारा क्या दिया है उसको लिखते हैं और सवाल को जल्दी से लगा के खाली जाते हैं, ठीक है। तो आणविक भार कितना दिया है, यानी यम, ठीक है। तो यम कितना दिया है आपका, यम दिया है आपका, यम का वैल्यू क्या है, यम का वैल्यू दिया है अट्ठावन, ठीक है, दशमलव पांच दिया है, ठीक है, इतना दिया है, ठीक है। एक चीज और ध्यान से देखिएगा कि अगर ये जो है, ये जो फार्मूला है, इसको हम समीकरण एक मान लेते हैं, ठीक है। अब देखिए आपका पूछ रहा है क्या, तो आपका एक चीज, सबकी चीज क्लियर हो गया, लेकिन एक चीज क्लियर नहीं हो पा रहा है कि V आयतन जो है क्या है, V, V बराबर क्या है, ए क्यूब है। तो V क्या होता है, आयतन होता है, तो आयतन ए क्यूब होता है, ठीक है। तो अब ए का मान क्या दिया है उसका हम क्यूब करेंगे, ठीक है। चलिए तो आपका ए का वैल्यू क्या दिया है, ए का वैल्यू दिया है आपका एक दशमलव आठ एक, ठीक है, गुणे दस के खाते माइनस बाईस। अब इसका क्या करेंगे, इसका हम करेंगे क्यूब, ठीक है। चलिए तो कर लेते हैं यहाँ पे क्यूब इसका।
हो गया क्यूब। चलिए तो अब देखिए क्या करेंगे, अब यही जो वैल्यू जो सारा दिया है अब हम इसमें रखेंगे समीकरण एक में, बराबर मतलब कि ये हो जाएगा आपका रो बराबर डी का मान क्या दिया, क्या दिया है, जेड एम बट्टा ए क्यूब या नहीं, ठीक है, यही ना है, सॉरी यहाँ पे स्क्वायर है, यहाँ पे ए क्यूब होगा, ठीक है। चलिए तो देखिए क्या हो जाएगा, अब देखिए अब ये हो जाएगा जेड एम, जेड का मान चार हो गया, ठीक, इंटू एम, एम का मान दिया है आपका अट्ठावन दशमलव पांच, ये हो गया अपॉन ए क्यूब यानी ए, ठीक है, सॉरी एन ए क्यूब, तो एन ए का मान कितना हो गया, दो संख्या आपको पता है छह दशमलव शून्य दो दो, ठीक है, गुणे दस के घाते तेईस, ये हो गया इंटू ए क्यूब, ठीक है, ए क्यूब का मान कितना दिया है, भी बराबर होता है ए क्यूब, तो ए क्यूब देखिए यहाँ पे ए क्यूब है तो ए क्यूब का वैल्यू तो पूरा दिया है आयतन आपका यही है, तो ये हो जाएगा आपका ए क्यूब, यहाँ पे ए नहीं रहेगा, ठीक है, तो क्या हो जाएगा एक दशमलव आठ एक, ठीक है, गुणे दस के घाते माइनस बाईस हो गया। तो ध्यान से देखिए कि यहाँ पे ये दिया हुआ था तो भी बराबर हमने निकाला आयतन, तो आयतन ए क्यूब ही होता है, ठीक है, तो ए क्यूब की वैल्यू हमको पहले से पता थी, तो ए क्यूब की वैल्यू क्या थी, ये थी, ठीक है, तो हमने यहाँ पे रख दिया। अब इसको कैलकुलेट करेंगे अच्छे से, तो आप इसको कैलकुलेशन कर लीजिएगा, इसका जो आंसर आएगा क्या आएगा, इसका आंसर हो जाएगा आपका टोटल दो दशमलव एक चार, ठीक है, ग्राम, क्या हो जाएगा, ग्राम प्रति सेमी क्यूब, ठीक, तो आप इसको नोट कर लीजिएगा, हो गया ये आपका आंसर। तो ऐसे लगता है ये सवाल, ठीक है, तो इस फार्मूले पे आपको सवाल नहीं बताया गया था, तो ये समझ लीजिए ये हो गया आपका सवाल और आपको अच्छे से बता भी दिया गया, तो आपको समझ में आ गया। आप इस कैलकुलेशन को पूरा हल कर सकते हैं, हल करने के बाद देखेंगे टोटल वैल्यू आपका इतना आएगा, ठीक है। चलिए तो हो गया। चलिए तो अगर आप ये, आपको ये वीडियो अच्छा लगता है तो वीडियो को लाइक करें, ठीक है, और हमें कमेंट बॉक्स में कमेंट करके बताएं, ताकि हम इससे रिलेटेड जो बहुत ही वेरी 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 इंपॉर्टेंट, ठीक है, हम आपके लिए कहते हैं, हम दूसरे लोगों की बात नहीं कर रहे हैं, तो हम कहते हैं जो एकदम बिल्कुल सेलेक्टेड क्वेश्चन है जो पूछा जाता है कैसे थ्योरी टाइप में, हम उसका एक आपके लिए स्पेशल वीडियो बनाएंगे, ठीक है। चलिए तो अभी हमको कुछ बहुत ही इंपॉर्टेंट टॉपिक अभी पढ़ना बाकी है, तो उसको हम अगले वीडियो में आपको प्रोवाइड करा देंगे, ठीक है। तब तक के लिए वेट कीजिए, क्योंकि वो ही इस चैप्टर का जान है बोलते हैं, ठीक है ना, इस चैप्टर का निचोड़ साला वही है, ठीक। तो उसको हम सारे, उसको जो सारा टॉपिक है उस, उसको हम पूरा क्या करेंगे, क्लियर कर देंगे, ठीक है ना। चलिए तो वीडियो अच्छा लगे तो लाइक जरूर करिएगा। चलिए, thanks for watching.